So hello my YouTube family, welcome और welcome back to my YouTube channel shop with Sania. I hope आप सभी ठीक होंगे। चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक भी कर देना। सो गाइज आज मैं आप लोगों के साथ Myglamm के बग लूट की अनबॉक्सिंग शेयर करने वाली हूँ। इसका मैंने ऑफर वीडियो ऑलरेडी शेयर किया हुआ है आप लोगों के साथ, प्लस मैंने Myglamm से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, तो अगर आप लोगों को कुछ भी बाय करना है तो आप लोग जाके चेक कर सकते हो चैनल पर। सो यहाँ पे मैंने ये दो बॉक्सेस ऑर्डर किए हैं। इन ईच बॉक्स का मैंने नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे किया है। यहाँ पे आप लोगों को शो हो रहा होगा एंड इसमें ईच बॉक्स में मुझे टोटल थ्री टू फोर थाउजेंड के प्रोडक्ट्स ओनली नाइन्टी नाइन में रिसीव हुए हैं। तो चलिए जल्दी से मैं फटाफट आप लोगों को बता देती हूँ कि मैंने यहाँ पे ऑर्डर क्या क्या किया है। सो यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स में मुझे ये फाइव काजल रिसीव हुए हैं मनीष मल्होत्रा के साथ में इसके शीट मास्क भी मिल रहा था तो मैंने इसको भी ऐड कर लिया है। एंड यहाँ पे ये जो काजल्स है वो सारे ही डिफरेंट डिफरेंट शेड्स में हमें यहाँ पे मिल रहे थे। बहुत ही अच्छा बग ऑफर था एंड कई सारे सब्सक्राइबर्स को ये डिलीवर्ड भी हुआ था, कुछ कुछ के कैंसिल भी हो गए थे बट कई सारे लोगों को डिलीवर्ड भी हुआ था। प्लस इसका मैंने वीडियो काफ़ी लेट आप लोगों के साथ शेयर किया था, उस दिन रात को बारह बजे जैसा ये इसका मैंने वीडियो शेयर किया था, बट मोस्टली सभी का जो ऑर्डर है जिन्होंने रात में प्लेस किए थे उन सभी के ऑर्डर्स जो है सुबह में शिप भी हो गए थे। मैंने भी रात में ही ऑर्डर किया था तो मेरे भी सुबह में शिप हो गए थे एंड होपफुली मुझे यहाँ पे ये रिसीव भी हो गए। कभी कभी ना बग ऑफर्स जो होते हैं उनका कुछ ठिकाना नहीं होता, वो किसी भी टाइम आ जाता है, इसलिए मैं आप लोगों से कहती हूँ कि सब्सक्राइब कर लो और साथ में आप लोग नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लो ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले और आपसे कोई डील मिस ना हो। सो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे सेकंड बॉक्स में मुझे ये चार काजल रिसीव हुए हैं। एक जो है आउट ऑफ स्टॉक हो गया था, इस वजह से मैंने यहाँ पे ये पॉपेक्सो की नेल पेंट किट ऐड कर ली थी। आप इसके अलावा बेबी चक्रा की ट्रैवल किट भी ऐड कर सकते थे यहाँ पे। तो चलिए अब मैं फटाफट से आप लोगों को इन काजल के स्वैचेस करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे जो फर्स्ट शेड मैं स्वैच करने जा रही हूँ उसका नेम है फियर्सी मिस्ट्री एंड ये ब्राउन टाइप का शेड है, आप लोगों को यहाँ पे नीचे शो हो रहा होगा एंड काफ़ी पिगमेंटेड थे, एक स्ट्रोक में ये अप्लाई भी हो रहे थे और काफ़ी लॉन्ग स्टे है। मतलब मैं जब इसको रिमूव कर रही थी तब मुझे काफ़ी मेहनत लगी थी इसको रिमूव करने में, मिसिलियर वाटर से मैंने काफ़ी रब किया तब जाके ये रिमूव हुआ। एंड अब मैं नेक्स्ट जो शेड स्वैच कर रही हूँ उसका नेम है स्लट्रिसियाना एंड ये जो शेड है वो मुझे बहुत ही पसंद आया। थोड़ा सा शाइनी शाइनी टाइप सा शेड था ये, मतलब जो रोज़ गोल्ड आता है ना उससे थोड़ा डार्कर वाला शेड था एंड शाइनी शाइनी सा था। मैं आप लोगों को स्वैच करके दिखा देती हूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये कुछ इस टाइप का शेड है। प्लस इसके अंदर थोड़ी सी शाइनिंग भी थी, आप लोगों को पता नहीं कैमरे पे विजिबल हो रहा है या नहीं, बट इसमें थोड़ी थोड़ी सी शाइनिंग थी। बाकी जो है वो मैट थे बट ये वाला थोड़ा शाइनी था एंड इसका भी लॉन्ग स्टे है, काफ़ी अच्छा आई लुक क्रिएट हो जाता है इसको लगाने के बाद। एंड यहाँ पे अब नेक्स्ट जो शेड है उसका नेम है एमरल्ड स्पार्कल एंड ये ग्रीन टाइप का शेड है, बहुत ही अच्छा शेड ये भी मुझे लगा। मतलब अगर आप लोगों को different different eye look try करने का शौक है तो आप लोग इनको बाय कर सकते हो, बहुत ही अच्छे काजल है। इसको आप काजल की तरह भी लगा सकते हो, आईलाइनर की तरह भी लगा सकते हो एंड आई शेडो की तरह भी लगा सकते हो। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसका स्वैच कुछ इस टाइप का है, डार्क ग्रीन कलर था ये एंड इसकी क्वांटिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। मतलब ये जितने भी काजल्स मैंने ऑर्डर किए हैं उन सभी की क्वांटिटी बहुत ही ज़्यादा है। मुझे पर्सनली बहुत पसंद आई ये काजल। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को इन सभी शेड में से सबसे ज़्यादा शेड कौन सा अच्छा लगा, ठीक है।
एंड अब जो नेक्स्ट शेड है जिसको मैं स्वैच करने जा रही हूँ वो है प्लम परफेक्शन। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये पर्पल टाइप का शेड है। और ये जो मैंने आप लोगों को सेकेंड शेड बताया ना स्टर्ली सियाना वाला, उसी की तरह ये भी मेटेलिक टाइप का शेड है, इसमें भी शाइनिंग था, दोनों में शाइनिंग था। बाकी तो मैंने आप लोगों को बताया कि जो बाकी के हैं वो मैट टाइप के हैं, ये वाला थोड़ा मेटेलिक टाइप का था, काफ़ी अच्छा लगता है ये भी जब इसको अप्लाई करते हैं बहुत ही प्रीटी सा लुक क्रिएट हो जाता है इससे। एंड नेक्स्ट पार्सल में मुझे यहाँ पे सेम ही शेड्स रिसीव हुए थे, बट एक शेड जो है वो मुझे एक्स्ट्रा रिसीव हुआ था, जो कि मैं जब सेकेंड ऑर्डर करने गई तब आउट ऑफ स्टॉक हो गया था। तो यहाँ पे सारे ही शेड्स तो मैं चेक कर रही थी कि सभी अलग है या सेम ही है यहाँ पर। तो ये एक शेड है वो जो मुझे एक्स्ट्रा रिसीव हुआ है इस पार्सल में, उसका नेम है स्टारी नाइट। एंड यहाँ पे ये जो शेड है वो ब्लू टाइप का शेड है, बहुत ही अच्छा जो है इसका शेड है। पैकेजिंग, आउटर पैकेजिंग तो मुझे इसकी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई, प्लस इनकी जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ब्लू टाइप का इसमें शो किया हुआ है आउटर पैकेजिंग पे। एंड लगाने के बाद भी ये बहुत ही अच्छा सा ब्लू कलर का शेड निकल के आ रहा था, बहुत ही प्रिटी सा शेड मुझे ये भी लगा। मोस्टली सारे ही जो शेड्स है वो काफ़ी अच्छे हैं। एंड इसको मैं स्मज भी करने की कोशिश कर रही थी तो ये बिल्कुल स्मज नहीं हो रहे थे, स्मज प्रूफ है, आप लोग देख पा रहे होंगे मैं कितना रब कर रही हूँ, फिर भी ये जो है बिल्कुल भी निकल नहीं रहे हैं। एंड आप लोगों को बस इसको अप्लाई करने के बाद थोड़ा सा वेट करना होगा, क्योंकि जब भी हम आईलाइनर या कुछ भी लगाते हैं तो हमें थोड़ा सा वेट तो करना ही होता है ना उसका सूखने का, तो हमें बस थोड़ा ही वेट करना होगा। एंड ये यहाँ पे आप लोगों का हो जाएगा। नेक्स्ट ये तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया कि इसमें मुझे एक शीट मास्क रिसीव हुआ है। एंड अब आते हैं इनकी एक्सपायरी डेट एंड जो एमआरपी है उस पर। तो इन सब की जो एमआरपी थी वो यहाँ पे इन लोगों ने मेंशन की है eight fifty rupees, but app पे इन लोगों ने इसका प्राइस कम करके डाला हुआ है। गेस फाइव हंड्रेड या फोर हंड्रेड समथिंग है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, बट एट फिफ्टी तो नहीं है, काफ़ी कम है। प्लस इसकी जो एक्सपायरी डेट है वो 2025 तक की दी हुई है, तो काफ़ी अच्छी एक्सपायरी डेट है। अगर आप लोगों को ये बाय करना है तो आप अभी भी इसको बाय कर सकते हो, बस आपको इसके ऊपर MGXOBUYONE वाला कूपन कोड लगाना है। अगर आप लोगों को नहीं पता है कि आप लोगों को कैसे करना है तो आप लोग मेरी वीडियोस चेक कर सकते हो, मैंने उसके अंदर आप लोगों को बताया हुआ है। सो या ये थे सारे प्रोडक्ट्स गाइस जो कि मैंने ऑर्डर किए थे Myglamm की बग लूट से। आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोगों ने क्या-क्या ऑर्डर किया था। एंड इन केस आप लोगों से ये ऑफर मिस हो चुका है तो आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो मैं फिर से कह रही हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूले। आगे अभी और भी वीडियोस आने वाली है अनबॉक्सिंग की, so stay tune for that. And मेरे चैनल को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि सभी मिलके ऑफर्स का फ़ायदा उठा सके। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye.